हेलो एब्रीवन, स्वागत है आप सभी का काजिश्योमा क्लासिज येट्यूब चैनल में आज की वीडियो में जो टॉपिक हम डिसकस करने वाले हैं वो है क्योमेलेटिव रिकॉर्ड जिसको हिंदी में संचय अभी लेक कहा जाता है तो इस वीडियो में यहाँ पर हम डिटेल में क्योमेलेटिव रिकॉर्ड के बारे में डिसकस करने वाले हैं हेलो एब्रीवन, स्वागत है आप सभी का काजिश्योमा क्लासिज येट्यूब चैनल में आज की वीडियो में जो टॉपिक हम डिसकस करने वाले हैं वो है cumulative record जिसको हिंदी में संचय अभिले कहा जाता है इस वीडियो में यहाँ पर हम डिटेल में discuss करेंगे cumulative record के बारे में वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चाहो तो चैनल को subscribe भी कर सकते हो ताकि आगे आने वाली वीडियो की notification आपको time से मिलते रहे सो introduction के साथ start करते हैं कि संचय अभिलेक या cumulative record होते क्या है यहाँ पर एक example दिया है उसकी help से हम समझेंगे कि what is cumulative record या संचय अभिलेक जब बच्चे पारिवारिक जीवन के बार्ट विधाले जाते है मालेजी एक बच्चा है जब वो विधाले में जाता है तो उस छातर का एक record बनाया जाता है जिसको अभिलेक कहते हैं record को हिंदी में अभिलेक कहते हैं जिसमें बच्चे का नाम यानि जो बच्चा है उसका क्या नाम है पिता का नाम क्या है फादर का व्यवसाई यानि जो फादर है उनका occupation क्या है आदी सभी चीजों का एक record बनाया जाता है ताकि निदेशन में छात्रों को समस्या के समाधान से पूर छात्र को समझना आवशक है देखिए record रखा क्यों जाता है ताकि जब हम बच्चों को निदेशन दे कोई भी guidance दे तो उनकी समस्या को समाधान करने से पहले उनकी problem का हम पहले छात्र को समझ सके और छात्र को समझ ले के लिए हम एक छात्र से form फिल करवाते हैं जिसमें उनसका नाम क्या है उसके father क्या करते हैं उनकी medical condition कैसी है attendance कितना है पिछले स्कूल में बच्चे का कैसे performance था यह सारी information collect होती है उसी को कहा जाता है क्यो मोलेटिव रिकोर्ड या फिर संचय अभी लेक इस कार्ड में ये सभी सूचनाई की जाती हैं उसे संचय अभी लेक पत्र कहते हैं यानि जिस भी form के उपर या किसी भी जगहाँ पर आप नोट करते हो तो जिस जगहाँ पर आप नोट करोगे मालनी जी कोई फार्म है या फिर कोई कार्ड है तो उसी को आप क्या बोलते हो संचय अभी लेक पत्र कहते हो यहाँ पर हमने introduction किया उसके बाद हम यहाँ पर जानेंगे विद्यो का मतलब क्या होता है टेकनीक यानि कि बच्चे की information लेने के लिए आपने काफी सारे methods का काफी सारी techniques का यूज किया होता है और जब आप उन सारी सूचना को एक स्थान पर रखते हो तो उसे ही कहा जाता है cumulative record अर्थात हम कह सकते हैं कि संचय विलेक ऐसा दस्तावेज है यानि कि ऐसा document है जो व्यक्तिकत शिक्षार्थी के आकलन से संबन्द सूचना का एक आलेक है किसी विध्यार्थी के बारे में कई वर्षों तक लाबदायक और विश्वशने सूचना इकर्टित करने की व्यवस्ता होती है पाइता से चात्र की प्रगति विधाले के वातावरन से उसका सामझस से तथा उनकी अनुभवव विकास का पूर्वग्यान हो सकता है देखें यहां पर इस paragraph का या इन कुछ लाइन का मतलब है कि माली जी एक बच्चा है ठीक है उनकी स्कूल में performance कैसी थी बच्चा cultural activities में कैसा था उनका health कैसा है attendance level कैसा था तो सारी information का record होता है उसी को cumulative record कहते है जो character certificate से different होता है यहां पर मैंने just आपको example देने के लिए character certificate का use किया था तो जहां पर बच्चे की सारी information collect की जाती है जिस form पर या फिर जहां पर भी record किया जाता है उस card को कहा जाता है cumulative record तो है definition of cumulative record मुर्यत हुमस के अनुसार संचय अभी लेक एक छात्र सम्मंदित लंबे समय तक एकत्रित की गई सूचना है यानि संचय अभी लेक क्या होता है एक छात्र से सम्मंदित लंबे समय तक एकत्रित की गई जानकारी संचय अभी लेक होती है Second or definition है वो Ellen के थूदी गई थी किसी विद्यारती के मुल्यांकन से सम्बंदित सूचनाओं का आलेग संचित अभी लेग पत्र के लाता है यह एक सान पर रखा जाता है Next is Importance of Cumulative Record Card संचित अभी लेग पत्र के importance क्या होती है? मेहत्र क्या होता है? First point आप देखोगे सिक्षा का प्रमुक उदेशे, छात्र का सरवांगिन विकास करना है आता है संची तभी लेक पत्र इस उदेशे की प्राप्ति में सहायक सिद होता है क्योंकि जो क्योमुलेटिव रिकॉर्ड होता है उसमें छात्र की सभी इंफॉर्मेशन होती है चाहे वो अटेंडन्स की हो, बच्चे की परफॉर्मिंस की हो, अकेडमिक्स की हो जिससे बच्चे का ओल्ड राउंड डवलप्मेंट हो पाता है नेक्स्ट पॉइंट आप देखोगे संची तभी लेक पत्र छात्रों की विबिन समस्याओं के निदान में सायक होता है क्योंकि वहाँ पर छात्रों की प्रॉब्लम्स भी मैंशन होती है तो प्रॉब्लम्स के सोलूशन जिसमें निदान में सायक होता है नेक्स पोइंट आता है इसकी साहिता से चात्रों के विकास की जानकारी का विशलेशन करने में साहिता मिलती है यहनी चात्रों का विकास है जो development है किस level तक की हो रही है कितना बच्चे सीख पा रहे हैं तो इन सभी जानकारियों का विशलेशन करने के लिए भी cumulative record की importance होती है फिर आप देखोगे नव न्यूक्त सिख्षकों को इन अलेक पत्रों की सायता से अपने विध्यारतियों को समझने में बहुत समस्या मिलती है यानि कि देखें इस point का मतलब यह है माले जी आप new new teacher गए हो school में आपको बच्चे के बारे में ज़्यादा नहीं पता हो और आपको उनका syllabus करवाना है या फिर exam है आप बच्चों को उनके according ही पढ़ाते हो जैसा उनका mindset होता है तो आप जो अलेक पत्र होते हैं यानि जो cumulative records होते हैं उनको देखकर भी अपने विध्यारतियों को समझ सकते हो next जो point है वो है इन अलेकों के द्वारा इस अधार पर छात्र के प्रमान पत्र त्यार किये जाते हैं यानि जो बच्चों को certificates मिलते हैं कि उनका performance कैसा है बच्चा को curriculum activity में कैसा रहा है आप cumulative record के base पर ही वो prepare करते हो देखे अगर आपको लग रहा है कि मैं जल्दी जल्दी बोल रही हूं हो सकता है तो आप वीडियो को आप side में यहाँ पर देखोगे three dots आते हैं वहाँ पर speed का option है तो आप speed को अपने according slow भी कर सकते हो यहाँ पर notes की help से मेरा objective वस यह है कि आपको समझ आ सके content क्या है या फिर cumulative record का मतलब क्या होता है तो आप यहाँ पर अपनी facility के according speed को जो है कम या ज़्यादा कर सकते हो so next point पर चलते हैं परतिवर्शाली बालकों की खोच तथा कू समायोजित बच्चों के निदान में भी यह पत्र सहायक सिध होते हैं यानि जो बच्चे आप बोल सकते हो कू समायोजित का मतलब होता है slow learners आप जैसे example मैं दू तो आपको जो बच्चे slow learners होते हैं या जो brilliant student होते हैं उन दोनों के निदान में यह सहायक होता है यानि दोनों को diagnose करने में उनकी problem के solution करने में helpful होता है next point आप देखोगे वो again वही बात कही है कि जो मुख्या ध्यापक होते हैं विध्यार लेके या प्रधानाचारिया होते हैं प्रतेक चात्र को चरित्र परमान पत्र भी देना होता है जो example मैंने आपको पहले दिया था कि character certificate भी जो बनाय जाते हैं बच्चों के वो cumulative record के base पर ही बनाय जाते हैं next point है जब विध्यारती एक विधाले को छोड़कर दूसरे में जाते हैं तो संचीत अभी लेक पत्र अपने साथ लिकर जाते हैं जिससे जो नए स्कूल होते हैं वहां के जो सिख्षक है उस विधारती के बारे में जान पाते हैं अगेन जो ninth importance है संचीत अभी लेक की वहां संचीत अभी लेक पत्र स्वेम अध्याप को द्वारा लिखी जाते हैं अते इन्हें छात्रों की प्रगति वह समस्याओं का तदकाल ज्यान हो जाता है कि इस छात्र की तरफ व्यक्तिकत रूप से ध्यान देने का शकता है यानि जो cumulative record है वो teachers ही बनाते है तो उन records को लिखते लिखते teacher को पता लग जाता है कि उनका student कि subject में या फिर कौन से activity में पीछे है कहां पर ज़्यादा focus करना है Now हम discuss करेंगे types of cumulative record कि कितने तरह का या कितने प्रकार का संचीत अभी लेक होता है So one by one discuss करेंगे Majorly three types का होता है cumulative record So जो first type है वो है एकल अभी लेक card इसको English में याद रखोगी तो ज़्यादा easy रहेगा यानि कि single card record एक single card record होता है ज़्यादा बड़ा लंबा चोड़ा नहीं होता देखें यहाँ पर example Simple सा एक मान लीजे आपके पास एक card है जिसके दोनो side यानि जो front side है वहाँ पर भी information मिलती है विधारतियों की और जो back side होती है वहाँ पर भी information मिल जाती है तो यह होता है single card record Next type आप देखोगे जिसको बोलते है pocket folder English में भी इसको pocket folder ही कहा जाता है और Hindi में भी pocket folder कहते है यह है 4 by 6 inch का होता है जिसमें संपूर्ण पत्र की अकार का होता है यह एक लैटर फोम में होता है proper इसमें लिखित रूप में विभिन सूचनाए सहित अनेक कार्ड समिलित होते हैं इसे के अंदर कई कार्ड होते हैं और विश्यो का वर्गी करन करने के लिए रंगीन पत्र का उप्योब भी किया जाता है यानि कि एक तरह से colorful headings का use किया जाता है माल लीजियो बच्चों की activity के बारे में अलग से colorful heading है या फिर उनकी attendance के बारे में अलग से heading है तो एक pocket folder बना होता है 4 by 6 inch का यह आपको याद रखना है next चो type है वो है cumulative folder जिसको संचई folder कहते है हिंदी में यह पत्र बड़े अकार के होते हैं बड़े अकार का एक letter type होता है इसमें अतिरिक सूचनाओं के लिखने की व्यवस्ता होती है और इसके 4 भाग होते हैं 4 parts होते हैं और cumulative record का जो folder होता है जो format होता है उसके अलावा teacher अपनी तरफ से भी आपने सुना होगा remarks तो वो भी यहाँ पर डाल सकते हैं अच्छे संची तब लेक की विशेशता है क्या होती है so first point है संपूर्ण सूचनाओं complete information अगर आप एक good cumulative record maintain करना चाहते हो तो उसमें सारी information आप डाली है students की वास्तविक सूचनाओं सारी information true हो कोई बनावटी बाते ना हो बच्चे के record में third point है सामुहिक मुल्यांकन collective evaluation बच्चे का आप एक तरह से group performance भी देखी कि बच्चा socially कैसा है objective हो यानि कि objective का मतलब बोले तो जिस target के थुरू आप cumulative record बच्चे का रख रहे हो वो complete होता हो यूजेबल आधुनिक में नमीन तभ रिसेंटली या फिर न्यूएस्ट माली जी एक एक बच्चा है वो छे महीने पहले मैच में 100 में से 40 मांक्स लाया था लेकिन अब वो 70 मांक्स लाता है तो इसका मतलब क्या है कि बच्चे की आप ज क्यूमुलेटिव रिकोर्ड बनाईए बच्चों को दिखा करना बनाईए और नेक्स आता है कॉम्प्रिहेंसिव व्यापक व्यापक मतलब की सिर्फ आप एजुकेशन का रिकोर्ड नहीं रखोगे बच्चों की एक्टिविटी का बच्चा शोशली कैसा है उसका बीहेवि परीचे जिसमें आप बच्चे का नाम उनकी एक तरह से कास्ट उनका एड्रेस क्या है प्रवेश्टी थी क्या थी ठीक है जिस जिस नेक्स्ट है संची तबीले एक पत्र की सामगरी कंटेंट्स ओफ क्योमोलेटिव रिकोर्ड यहां पर वन बाई वन आप बताओगे कौन-कौन से कंटेंट्स या कौन-कौन से कोलम हम डालते हैं क्योमोलेटिव रिकोर्ड बनाते ताइब जो फर्स्ट कोलम रहता है फर्स्ट कंटेंट रहता है वो है परसनल जिसमें आप बच्चे का जनामस्तान लिंग जाती यह सभी मैंशन करते हो फिर आता है घर वे समुदाए यानि बच्चे का घर कहां पर है उनके फादर क्या करते हैं क्या काम करते हैं उनके फादर शोश उनका health बच्चे की health कैसी है उनका weight कितना है height कितनी है या फिर उनको कोई diseases या कोई बिमारी दो नहीं है तो यह mention करते हो fifth content में शमताओ का ग्या measurement of abilities बच्चे की abilities आप बताते हो कितनी है interest क्या है बच्चे का देन आता है व्यक्तिकत विशेशता है बच्चे के क्या-क्या specialities है लाइक बच्चा honest है self-respect है उसके अंदर representation एक तरह से उसके अंदर qualities है तो यह सारी next जो है content वो है academic work बच्चे academic work में कैसा है and then आता है विध्याले के परतिद्रिश्टी को जो school के परती बच्चे का attitude है वो कैसा है तो यह सारे थे contents जो हम cumulative record बनाते time डालते हैं देखोगे मैंने एक cumulative record prepare किया हुआ है जो आप as a example या फिर as a specimen आप दिखा सकते हो ड्रोकर के भी exam में भी चाहो तो या फिर वो आपकी choice है बाकी मैं यहाँ पर आपको एक बार दिखा देती हूँ कि क्या क्या आपको information add करनी होती है जैसे यहाँ पर आप first पर देखोगे identifying data में क्या बताते हो आप जो student है उसका नाम क्या है male है female है date of birth क्या है जो birth place क्या है उनकी मातरी वाशा क्या है फिर बच्चे क्या आप health data के ल percentage कितना है बच्चे की प्रेजेंट का और यहाँ पर teacher remarks टालती है then आप यहाँ पर academic record बनाओगे कि कि सब्जेक्ट में बच्चा किस class में कैसा performance किया था बच्चे ने तो इस तरह से cumulative record प्रिपेर किया जाता है so thanks for watching वीडियो अच्छी लगी हो like share and comment करके जरूर बताएं कि वी